नमस्कार दोस्तों मैं Advantage and Technology चैनल से आकिल बारस कर दोस्तों आज हम सिखेंगे कि हम किसी भी समर्शिबल मोटर का श्वार्ट और कंट्यूनिटी इस लैंप की जरीए कैसे चेक कर सकते हैं बहुत दिनों से मैं यूज़ कर रहा हूं बहुत अच्छी तरह काम करता है 100% काम करेगा यह चीज ऐसी है कि अगर आपकी मोटर जली है तो जली ही बताएगा अगर आपकी मोटर अच्छी है तो अच्छी ही बताएगा आपके मल्टी मेटर से भी accurate यह बता देगा ठीक है मैं इसको accurate मानता हूँ, क्योंकि यह जली है तो जली ही बताएगा, अगर अच्छी है तो अच्छी ही बताएगा, मल्टी मेटर से ही बहतर काम करेगा यह, लेकिन दिक्कत वाली बात है कि हम जो मिस्त्री है, इसको ज्यादा यूज नहीं कर सकते हैं, क्योंकि टूट जाता है, बस आप चेक कर सकते हैं, मोटर को चाहिए तरी पेजो तबी चेक कर सकते हैं, बस इस बलवटर को आपको इस दो तारें इस तरह जोड़ देना है, और यह किसी की भी घर में आपको मिल जाएगा बड़ी आसानी से, होल्डर जैसा भी चलेगा, बस हमें चाहिए यह 100 वैट का ल जेरो बलपर भी यूज कर सकते हो, वाइट वाला हो, चाहिए लाल वाला हो, चाहिए पिला वाला हो, इसकी जगे पे आप जेरो बलपर का भी इस्तिमाल कर सकते हैं, लिकिन अच्छी तरह से दिखेगा, इसलिए मैं आज आपको इसका इस्तिमाल करके देखाऊंगा, तो च को सिखाऊंगा कि इसका जरिये हम कैसे किसी भी समर्शिबल मोटर का शॉर्ट या फिर कंट्यूनिटी चेक कर सकते हैं ठीक है अब एक बात है दोस्तों थोड़ा सा मैं करना चाहूंगा इस वीडियो के एंड में कुछ दिन की बात आपको यह वीडियो अपडिट हो जाएगा कि इसके भी जरूरत नहीं है आपको शॉर्ट चेक करने के लिए बस ऐसे खाली जाओ और खाली मोटर चेक करके आओ तो आपक आपको आगे शिखाऊंगा इसलिए हमारे चैनल को सब्सक्राब करके रख दीजिएगा चलिए अभी प्रैक्टिकली देख लेते हैं कि इसको कैसे चेक करते हैं समर्शिबल मोटर को दुस्तों ने现在 आपको एक्जामपल के लिए यह जो समर्शिबल मोटर है वो चेक करके आपको दिखादाओ वहां पर उसका प्याल बॉक्स है दूस्तों यह समर्शिबल मोटर है मैंने चेक लिया है मल्ट्िमेटर से तो यह जो motor है जल गया है तो अब यह आपको समझ में आजाएगा कि जली होई जो motor है हमारे जो लैंप है वो किस तरह react करेगा ठीक है यहाँ पर मैंने देखा है सबसे पहले यह जो joint है यह भी अच्छी है सबसे पहले हमें क्या करना होता है कि अगर कुछ problem आता है यानि कि starter on हो जाता है और पानी नहीं आ रहा है या फिर यह भी problem हो सकता है कि आपका starter चालो हो रहा है और पानी आ रहा है और फिर से बंद हो रहा है तो कुछ भी हो सकता है ठीक है लेकिन आपकी समर्शिबल मोटर चलने में दिकत कर रही है तो आपको क्या करना है सबसे पहले आपको समर्शिबल मोटर के जॉइंट सभी चेक कर लेने हैं ठीके ये तो मैंने चेक कर लिया लेकिन ये जो समर्शिबल मोटर चल नहीं रहा है यानि कि थोड़े देर की बात फेज कट रहा है ठीक है तो यह जो समझेबल मोटर का जो तार है हम वहाँ पे जाएंगे पैनल बॉक्स के अंदर और आपको चेक करके दिखाता हूं कि यह मोटर जली हुई है तो यह किस तरह हमारे जो लेंप है वो बता देगा कि यह जो मोटर है जली हुई है ठीक है पैनल बॉक्स के अंदर आया हमें ठीक है तो अभी यहां पर आके दिखिए टाटर के अंदर जो भी प्राबलेम हो कुछ हमें लेना देना नहीं है तो यहां पर हमें एक होल्टेज चाहिए 220 होल्ट ठीक है तो तीनों फेज में किसी भी एक फेज में चेक करते हैं, तो सबसे पहले आपको चेक करना है कि इन तीनों फेज में करेंट आता है कि नहीं फिर आपको समर्शिबल मोटर के जो तार है उसको निकालना है, और यहाँ पर भी तीनों होल्टेज में, यहाँ पर तीनों फोइंट में आपको देखना है कि juntitel आते हैं या पिर नहीं अगर दोस्तों यहां पर तीनों फेस में यह आ रहे हैं और आपकी summerここ on नहीं हो रही है तो जरूरर आपकी summer go motor में कुछ तो घर बड़ई है तो हम summer go motor का अभी क्या करेंगे वाइडिंग शॉर्ट है या पिर नहीं उसको कैसे पता लगाएंगे वो मैं आपको बताता हूँ यह जो समर्शिबल मोटर के तीन तार है यहाँ पर यह जो तीन तार है निला, लाल और काला तार है तो यह इन तीन तारों को सबसे पहले निकाल देना है और यह इन तीन तारों को एक कर देना है तो मैं एक हाथ में क्यामेरा पकड़ा हूँ इसको नीचे रख देता हूँ दोस्तों हमने जो हैं समर्शिबल मोटर के तीनों जो तार है उसको निकाल दिया है और इसको यह कर दिया है अगला process है आपको एक लेले आना है कुछ इस तरह छिए मिर एक हाट में camera है इसलिए में ठीक से करने रहा हूं तो चलिए अगला process बताता हूं इस lamp की डो तार हैं यह उहां पर जोड़ दो और दूसरे तार को detailed को face के अंदर डाल दो एक मिनीट में कि जो दो तार हैं, दो तार में से एक तार में ने समर्शिबल मोटर के तीनों तारों को जोड़ दिया, और बचा हुआ एक तार, अब हमें फेस के अंदर लागा देना है, ठीक है, अभी जो होल्टेज हैं, सिंगल फेस हैं, चलिए देखता हूँ, क्या होता है, अगर ये बल पर जल जाता है, यानि कि बल पर गलो हो जाता है, तो समझ लेना आपकी मोटर जल चुकी है, ये इस तार ने जो है, आपके समर्शिबल मोटर के जो तार हैं, इस ने अर्थ का काम नहीं करना चाहिए, तो चलिए अभी चेक कर लेता हूँ, तो देखिए बल पर जल गाया, आपके जो समर्शिबल मोटर है वो जल चुकि है, ठीके, यहाँ पर हम देखेंगे, होल्टिस देखेंगे, इसके अंदर धीम है और इसके अंदर फुल है, क्योंकि हमारी पास अभी सिंगल फेज़ लाइट है, ठीके, लेकिन सिंगल फेज होल्टिस में भी हम समर्शिबल का जो टंगस्टन का है तो वो लाल भी हो चुका है लाल भी तो समझ लेना आपकी मोटर जल गई है फिर भी जल गई है तो ये तो बहुत ज्यादा गलो हो रहा है तो समझ लेना ये दम fully जल चुकी है तो इसकी ये बात है अगर ऐसा करने के बाद आपका अगर सिर्फ थोड़ा सा स्पार्क हो रहा है लेकिन बलप नहीं जल रहा तो समझ लेना आपकी मोटर अच्छी है आप कितना भी जाक के देखे इसके अंदर अगर आपको तार इसके अंदर का लाल भी नहीं दीक रहा हो त ये इन तेन तारों में से कोई तार कट है या पिर नहीं ठीक है अब एक बात मैं कहना चाहूंगा आपका समर्शिबल मोटर फिलाल श्वाट दिका रहा है तो ये नहीं कह सकते कि हम समर्शिबल मोटर जला हूआ है ठीक है हो सकता है कि केबल भी जल गया हो जो भी हो लेकिन स अर्थ का काम करना है आप खुद मानिए अगर यह अर्थ अगर हम फेज के अंदर लगाएंगे तो क्या होगा होगा तो स्पार्क ही होगा ना जल जली जाएगा ना फेज इकट जाएगा ना क्योंकि यह अर्थ का काम नहीं करना चाहिए आपको आगया कि पता चल जाएगा च ठीक है कुछ इस तारा एक तार को आपको क्या कर देयाना है ओर आज प्सक्क माहने की में रट कहने क मतलब यह कि एक श्कremع की अनदर आ पको 220 होल्टे छोड़ देना है और दुसरे फेस चेंदर वह आपीस आता है कि नहीं वह देख लेना है उससे पहले आपको क्या करना है अब दोस्तों हमारी इस मोटर का दुसरा पार्ट कि इस मोटर का अगर हमारा तार कई पर कट गया है तो उसको कैसी चेक करेंगे एक तार के अंदर से हमे 220 होल्टेज दे देना है जो कि मैंने स्टार्टर की सिर्फ एक ही पॉइंट को जुड़ दिया है बाकी दो तार आपको खुले रखने है ये चीज़ करना है और दुसरी जो है आपको बलपका जो एक तार है उसको अर्थ देना है यह दिकि मैंने च्छोने के वज़े कि स्टार्टर आपको अगर इस तरह आउन हो रहा है तो आप चेक कर सकते हैं अन करके तो चलिए मैं इसको प्रेस करके अन कर लेता हूं देखिए बलपक ग्लो हो रहा है यानि कि दोस्तों इस काड़े तार के अंदर से अकर हमने करन छोड़ दिया तो निले तार के अंदर वापिस आ रहा है तो इन दोन तार में से कोई भी तार कटा हुआ नहीं है तो अभी चलिए लाल तार चेक कर लेते हैं ये वारा इसको भी चेक कर लेते हैं चलिए अभी फिर से मैं प्रेस करके देखता हूं बलपक जलता है के नहीं तो फिर से बलपक जा रहा है लेकिन वापीस नहीं आ रहा है ठीक है अगर कुछ इस तरह है कि इसके अंदर से जा रहा है इसके अंदर से वापीस नहीं आ रहा है यानिकि इसके अंदर बल पर गलो नहीं हो रहा है तो यह तार कट है और इसके अंदर से गलो हो रहा है तो समझ लेना यह तार आihे हंट करने के बाद आपको यहां पिज़से यहां पर बल्प लग Commerce हो रहा हुझ हक जो इन अपर ऑब सब्सकी चेज इकांपब केले अब लेता हुझ अच्छी वाली मूठर आपको दिखाँगा किसी दिखाता है हमारे यह lp दोस्तों हमारे इस तीनों तारों को बलप गलोव राई इसका मतलब यह है धोस्तो वह समर्शिबल मोटर है वह जल गाया है अब इसको निकाल थिक करना है वाइंड कर दियना है यहनि किसका वाइडिंग तो पुरा जल चुका होगा यह पिर के बल जल चुका होगा अब जो है दोस्तों मैं यह वाला समर्शिबल मोटर जो है आपको दिखाता हूं कि वह किस तरह है ठीक है उसका जो प्यानल बॉक्स यहां पर है और यह अच्छी कंडिशन का मोटर है यह आपको बल पर गलो होगा क्या नहीं वह आपको मैं दि तीनों भी फेज निकाल दूँग तो सिफूप्टी के लिए ओकinson के तीनों भी फेज निकाल दीये हैं अब आप एक जो के बले वह इस स्ता़ा का है और एक जो के भले इस मोटर का है तो चले तिनों को अलग-अलग कर देता हूं यह starter वाला अलग होगा या अभी यह motor वाला अभी इसको तिनों को मैं एक कर लेता हूँ दोस्तों अगर आप एक नहीं करेंगे तो भी चलेगा आप हर एक तार का भी short चेक कर सकते हो हर एक तार का भी एक तार का भी motor का short चेक कर सकते हो यानिके एक तार आपको मेन को दे देना है 200 विसोल्ट देना है और दूसरी तार जो है एक तार वह एक ही motor एक ही तार को जोड़ देना है ठीक है तो उसी तार का आपको short पता चल जाएगा तो चली इन तीन तारों को एक कर लेता हूँ अब यह जो बलपक का जो एक तार है उन तीनों तारों को जोड़ दिया आप देख सकते हो ठीक है अब यह मैं क्या करूँगा श्टार आन करके इन तीनों में voltage छोड़ दूँगा और इस motor का short चेक करूँगा तो आप देखेंगे यहां पर बलपक कितना glow होता है ठीक है ले यह फेज बीठा रहा हूं ओके स्टार को अन कर देता हूं वहां पर देख लूँगा सिफ्टी है क्या नहीं तो आन कर देता हूं जाल होता है कि नहीं तो यह देखिए और श्टर अन हो आया तो चलिए अभी हम क्या करते हैं voltage शिक कर लेते हैं अभी फिला जो है सिंगल फे स्टार को जोड़ दिया यहां पर और एक जो तारे मेरे हाथ में है अभी स्टार अन कर दिया तो इसमें voltage आने लेगेंगे ठीक है तो अभी देखें कि यह मोटर अच्छा है तो कितना बल पर गलो होगा कि दिखिए यह कुछ भी नहीं गलो होगा देखिए आप कितना भी जाक कि देखिए इसके अंदर लाल तार भी आपको नहीं दिखेगा तो यह मोटर बिल्कुल सही है बिल्कुल अच्छा है अगर आपको इसके अंदर का अगर लाल भी तार दिख जाता है लाल भी तार तो सबजन लेना आपकी मोटर जल गई तो यहां पर तो कुछ ने देखा only spark हो रहा है नौर्मली spark हो रहा है आपको दिखने रहा होगा spark होने दो कोई problem नहीं है नौर्मली spark जो हो यह जाता है लेकिन फिलाल बलप जो है ग्लोब नहीं हो रहा है अब यहां पर देखेंगे दोस्तों मैंने एक जो बल पका जो तार है यहां पर अरत देद दिया इसकी मदद से ठीक है और दुसरा जो तार है अभी मेरे हाथ में तो होल्टेस्ट आ रहे हैं सही है न यह दिखिए होल्टेस्ट आ रहे हैं अभी इसकी continuity कैसी चेक करेंगे वैस अब वापिस रिटर्न आता है कि ने वह चेक कर लूँगा देख लीजे तो दिखिए आपको बल पक ग्लो हो राए दिख रहा है तो इसमें से वापिस आ रहा है और इसमें से भी वापिस आ रहा है तो हमारा मोटर बिलकुल अच्छा है कोई तार वगेरा कुछ कटा नहीं ह तो इस तरह हम motor check कर सकते हैं लेकिन safety रखिएगा थोड़ी सी तो दोस्तों आखिर में यही conclusion निकल के आता है कि यह जो समर्षबल motor का अमारा winding है वो अच्छा है ठीक है तो आभी आप अपने panel boxer के अंदर का voltage सारा check करना चाहिए कि पैनल बॉक्सर के अंदर यानि कि starter के अंदर output voltage जो है ठीक है ठीक से आ रहे हैं क्या नहीं ठीक है अब जो है दोस्तों हम क्या करेंगे हमारे घर की फिच्छे एक single face समर्षबल motor है चलू condition है उसको भी हम कुछ इस तरह चेक कर सकते हैं अगर आपने देमाक चला होगा तो आपको पता ही चल गाया होगा तो आभी यहां पर देखे पैनल बॉक्सर के उपर आपको कोई तार निकालने की ज़रूत नहीं motor के directly बल होडर आपको ले जाना है और आप directly चेक कर सकते हो मैं आपको देख करा को इस तरह आपने बल्प को ले लिया ठीकर इस तरह नहीं यहां पर motor के जो तार हें वो जूड़े हैं लेकिंश के ज़ूड़े लेकिन यहां सी लेकर यहां तक ऊपर आचुके रहें कि मैंने कहा कि आपको क्या करना है separate separate क्योंनों भी तार का आपको शौट चेक कर लेना किस तरह मुझेद पता है कि हमारे जो स्टार्टर है ओन हो रहा है यानि कि हमारी जो मोटर के अंदर 220 वोल्टिज आ रहे हमें सिर्फ 220 वोल्टिज जुरूत है तो सबसी पहले आपको क्या करना है एक जो तार है मोटर के तार को लागाना है कौन सी भी तार को और ऊपर आपको देखना है यहां पर शाहिद न्यूट्रल है यह भी शाहिद न्यूट्रल है और यहां पर फेज है तो बलप लोग नहीं हो रहा तो हमारा समर्शिबल मोटर अच्छा है यह फेज इसलि बितार अच्छा है इस तार को देखोंगा ये बितार अच्छा है ठीक है तो इस तर आप तिनों बितार चेक कर सकते हैं यहाँ पर कोई जो है बलपगलो नहीं हो रहा है अगर एक तार को बलपगलो हो जाता है यानि कि दो तार को अगर बलपगलो हो रहा है और एक तार को नह आता है नहीं वो चेक कर लेना तो कुछ इस तर आप इस मोटर का continuity और शॉर्ट चेक कर सकते हैं सिंगल फेज मोटर हो चाहिए जो भी हो ठीक है इस तरह दोस्तों आप थ्रीपेज हो या फिर सिंगल फेज हो उस मोटर को जो तार है उसको बिना निकाले भी आप मोटर का शॉर अच्छे है ठीक है तो चलिए मिलते हैं किसे सिंगल में तब ते के लिए ठीक रेंट गुडबाई